Brought you by Baidyanath Sharbat and Thandai. Thandai शरबत के बिना होली कैसे बनेगी जनाब?
Supreme Court की सख्ती के बाद आखिरकार State Bank of India ने electoral bonds का डेटा चुनाव आयोग को सौंप दिया है और बुधवार को Supreme Court में इसका हलफनामा भी दाखिल किया है। SBI ने बताया कि 1 अप्रैल 2019 से 15 फरवरी 2024 तक कुल 22,217 electoral bonds बिके हैं। इनमें से 22,030 को कैश करा लिया गया है, जबकि एक सौ सतासी बॉन्ड कैश नहीं कराए गए। सभी 22,217 electoral bonds कितनी कीमत के हैं और किस पार्टी को मिले हैं, इसकी जानकारी अब 15 मार्च शाम 5 बजे तक Election Commission of India को अपनी वेबसाइट पर पब्लिश करना है। SBI के CMD Dinesh Khara ने Supreme Court से कहा कि उन्होंने कोर्ट के आदेशों का पालन किया है। SBI ने electoral bonds की खरीद और बिक्री, इसके खरीदार के नाम समेत सभी संबंधित जानकारी को लेकर रिपोर्ट जो है वो तैयार की है और इसे समय रहते आयोग को मुहैया करा दिया गया है। SBI ने अपने हलफनामे में कहा है कि बैंक ने Election Commission of India को सील बंद लिफाफे में एक पेन ड्राइव में दो फाइलें दी हैं, दो पीडीएफ फाइलें। एक फाइल में बॉन्ड खरीदने वालों की डिटेल्स है, इसमें बॉन्ड खरीदने की तारीख और रकम का जिक्र है। दूसरी फाइल में बॉन्ड इनकैश कराने वाले राजनीतिक दलों की जानकारी है। लिफाफे में दो पीडीएफ फाइल भी हैं, उसके प्रिंट आउट हैं। ये पीडीएफ फाइल पेन ड्राइव में भी रखी गई है और इनको खोलने के लिए जो पासवर्ड है वो भी लिफाफे में दिया गया है, यानी जो ये पीडीएफ फाइल है ये पासवर्ड प्रोटेक्टेड है। हलफनामे में बैंक ने आंकड़ों के जरिए बताया कि 1 अप्रैल 2019 के बाद से 15 फरवरी 2024 तक कुल 22,217 electoral bond बिके हैं। इनमें से 22,030 को कैश करा लिया गया है और एक सौ सतासी जो बॉन्ड हैं उनका भुगतान नहीं लिया गया। SBI ने Supreme Court को दिए हलफनामे में ये बताया है कि जिन पार्टियों ने 15 दिन की वैलिडिटी के भीतर electoral bond को कैश नहीं कराया, उसकी रकम नियमानुसार प्रधानमंत्री राहत कोष में ट्रांसफर कर दी गई है। इससे पहले electoral bond की जानकारी देने से जुड़े केस में SBI की याचिका पर 11 मार्च को Supreme Court में सुनवाई हुई थी। SBI ने कोर्ट से कहा था कि बॉन्ड से जुड़ी जो जानकारी है वो देने में हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसके लिए हमें 30 जून तक का वक्त चाहिए। इस पर सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने पूछा था कि पिछली सुनवाई यानी जो 15 फरवरी को हुई थी उससे अब तक यानी 26 दिनों में आपने क्या किया। Supreme Court की 5 जजों की संविधान पीठ ने फैसला सुनाते हुए कहा कि SBI 12 मार्च तक सारी जानकारी का खुलासा करे और Election Commission सारी जानकारी को इकट्ठा करके 15 मार्च शाम 5 बजे तक इसे अपनी वेबसाइट पर पब्लिश करे। अब आपको electoral bond क्या होता है उसके बारे में भी बता देते हैं। केंद्र सरकार ने साल 2017 में electoral bond scheme की घोषणा की थी। इसे 29 जनवरी 2018 को कानूनी रूप से लागू किया गया था। सरकार का कहना था कि चुनावी चंदे में साफ सुथरा धन लाने और पारदर्शिता बढ़ाने के लिए इस स्कीम को लाया गया है। SBI की 29 ब्रांचों से अलग-अलग रकम के electoral bond जारी किए जाते हैं।
ये रकम एक हज़ार से लेकर एक करोड़ रुपए तक की हो सकती है। इसे कोई भी खरीद सकता है और अपनी पसंद की राजनीतिक पार्टी को दे सकता है। तो electoral bond से जुड़े इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा नाम है विकास वर्मा, देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।